आज हम गुईया के पकोडे बना रहे हैं आपने बाबी जी अगर घर पे देखा होगा तो आपने गुईया के पकोडे सुने तो होंगे पर देखे नहीं होंगे इसलिए तो आज मैं मुमी की मदद करी गुईया के पकोडे बनाने में बचाए हो अब हम इसे खील है यह हमने बॉइल करके रख दिये थे हमने दो सीटी लगाई थी इनको कुछ लोग पिलालू, कचालू और अर्बी भी बोलते हैं यह छिलने से पहले ऐसे दिखते हैं और छिलने के बाद ऐसे दिखते हैं यह मेरी ममा जम केशवर से लाई थी इनको वहाँ पिलालू बोलते हैं फ्रेंस देखो यह मैंने और मममा ने छिल दिये हैं देखो यह कितने सारी हैं अब हम इनको कट करेंगे पहले आप देखो यह कैसे कट करेंगे अब आप देखो ममा इनमें क्या क्या डाल दीए ये बेशन है ममा इनमें बेशन डाल दीए दल गया देखो बेशन डल गया अब ममा नमक डाल जीए और ये धनिया पाउदर है आज ये मसाला है ये कसूरी में थी है ये हींग है और ये खल्दी है ये हरी मिच काटिंगे है ममा अब ममा इनको मिक्स कर रही है आपको जितना चाय उतना पानी डाला है जब तक ये मिक्स नहीं होगा तक तक फिर मिक्स करना है जब पानी डालोगे फिर मिक्स करना है बस अब हमें इनको फ्राइ करना है फिर हमारी गुया की पकोडी बन जाएगी अब ये हमारा मटेरियल तयार हो गया अब हम इनको फ्राइ करेंगे फिर हमारी गुया की पकोडी तयार हो जाएगी फ्रेंस अब ममा इसमें ओइल डाल रही है जब तक ये पूरा गरम नहीं हो जाता तब तक आपको इसमें गुया के पकोडी नहीं डालने है फ्रेंस अब आप देखो ममा इनको कैसे डाल रही है एक एक करके और ये ना जब बन जाएंगे नो बहुत जादा क्रंची होंगी अगर आप इनको दुफाय तक भी रख दोंगे ने फिर फिर क्रंची रहेंगे इसलिए मुझे पता है क्योंकि ये मैंने भी थ्यानी में भी खायते फ्रेंस अब ये बन गए हैं और आप देख सकते हैं ये कि प्रुंची हैं अब ममा इनको यहां से निकालेंगी और यहां पे रख देखो देखो ये ये देखो ममा आप निकाल लिए कर देखो अब ये बन गए हैं ये देखो ये इमली के चत्मी हैं अगर कभी ममा ने बनाई तो मैं आपको इसके भी वीडियो में रिज़ दूँगी अगर आपने कभी गुयां के पकोड़ा बनाया है तो प्लीज लाइक चलो अब मैं खाती हूँ अब मैं तो फिर कमें जरूर करना अच्छा लगे या जपाती हूँ माज अव मिया थैसे कमेंट्ट जरूर करना आए आ, एए, नो में बाया